नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV, मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर भारत की राजनीति के दो ड्रामेबाज नेताओं को लेकर सामने आ रही है। एक और Sidhu हैं और एक और केजरीवाल हैं। केजरीवाल हैं कि उनका पूरा ध्यान आजकल पंजाब और गोवा पर है, वहीं दूसरी ओर Sidhu हैं जो पंजाब छोड़कर पहुंच गए हैं Delhi केजरीवाल के घर के बाहर प्रदर्शन करने के लिए। इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ न्यूज रूम से मेरे सहयोगी अरुण मौजूद है। अरुण जी, क्या कुछ मकसद है Sidhu का, ये क्या चल रहा है?
देखिए, ड्रामा चल रहा है और कुछ नहीं चल रहा है। एक तरफ Sidhu पंजाब में ड्रामेबाजी कर रहे हैं अपने आला कमान के साथ, मदारी का खेल खेल रहे हैं, और दूसरी तरफ अ, Delhi पहुंच जाते हैं और Delhi में कहते हैं कि साहब आप बिजली का बिल माफ़ करने की बात कर रहे हैं, आखिर कैसे? महिलाओं को 18 वर्ष आयु पूरी कर चुकी हर महिला को 1000 रुपए की बात देने की बात करते हैं, आखिर कैसे, किस आधार पर? पूरा हिसाब किताब डाटा लेकर पहुंचते हैं और कहते हैं कि जो बजट आप बता रहे हैं उतना तो बजट ही नहीं है पंजाब का, 1 लाख करोड़ से ऊपर बजट है और आपका, आपका जो बजट है वो 1.5 लाख करोड़ क्रॉस कर रहा है, तो आखिर कैसे देंगे? देखिए, एक चुनाव है पंजाब में, Sidhu का मकसद ये नहीं है कि हम केजरीवाल को लेकर के किसी तरह का बवाल खड़ा करें। वो जानते हैं कि कैप्टन अमरिंदर सिंह के जाने के बाद Congress पंजाब में कमजोर हो गई है, बुरी तरह से कमजोर हो गई है, और अब दारोमदार Sidhu पर है। आला कमान इन पर कमान कसे हुए हैं कि इस बार यदि चुनाव में जीत नहीं मिली तो Sidhu साहब आप दारोमदार हैं इसके। इसे लेकर के Sidhu लगातार कोशिश में है कि नहीं, किसी भी येन केन प्रकारेण किसी भी तरह से साम दाम दंड भय भेद का उपयोग करके पंजाब कम से कम जीता जाए। और चूंकि ये दिख रहा है Sidhu को कि यदि पंजाब जीत जाते हैं तो सीएम उम्मीदवार अब की बार शायद वो बने, इसे लेकर उनकी भरपूर कोशिश है। दूसरी तरफ कि केजरीवाल की जहां तक बात है, केजरीवाल साहब पहुंचते हैं पंजाब, कहते हैं कि 18 वर्ष आयु पूरी कर चुकी हर महिला को 1000 रुपए दिए जाएंगे प्रत्येक माह। वो शायद डाटा नहीं पढ़े कि महिलाएं वहां कितनी हैं, उनकी संख्या कितनी है, और प्रत्येक महिला को यदि 1000 रुपए आप देते हैं तो वो बजट कितना पहुंचता है, और वो बजट पंजाब के कुल बजट से कहीं क्रॉस कर रहा है, ज़्यादा हो रहा है। बिजली बिल की जहां तक बात है, सीएम केजरीवाल Delhi में 200 यूनिट तक फ्री किए हुए हैं, लेकिन 200 यूनिट के बाद यदि आपका बिजली बिल आता है तो आप 201 आ गया तो 201 यूनिट का नहीं देना, पूरे के पूरे 201 यूनिट का देना है, सिर्फ एक यूनिट का नहीं देना। ये पंजाब में ये सीधे तौर पर कहना कि नहीं, किसी भी किसान का बिजली बिल नहीं लगेगा, जीरो वैल्यूएशन का बिल आएगा। आप बताइए कि जिस बिजली विभाग के पास रेवेन्यू के रूप में करोड़ों रुपए हर साल आते हैं, हजारों करोड़ रुपए आते हैं, वो रेवेन्यू आप कहां से जनरेट करेंगे, वो कहां से आएगा?
दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ है, सिद्धू आज पहुंचे, Delhi में धरना देते हैं, तमाम हिसाब किताब डाटा देते हैं, लेकिन वो सिद्धू साहब अपने ही सरकार के लिए नहीं बताते हैं आखिर मेरी सरकार जो योजनाएं ला रही है, जो घोषणाएं ला रही है, जो घोषणाएं कर रही है पंजाब की जनता के साथ, वो कहाँ से पूरा करेगी। सीएम चन्नी ने भी बिजली बिल कम किए, माफ़ नहीं किए, उन्होंने कम किए, लेकिन वो बजट की भरपाई कहाँ से होगी ये उन्होंने कभी नहीं बताया। तो कुल मिला जुला करके आप देखें तो एक तरफ केजरीवाल हैं जो नाटक पे नाटक कर रहे हैं, दूसरी तरफ सिद्धू हैं जो आकर ड्रामे कर रहे हैं। अब चूंकि सिद्धू को ये बात ईगो पर आ गई कि केजरीवाल पंजाब पहुंच गए, अमृतसर पहुंच गए, वहां पहुंचकर स्पीच देते हैं, लोगों को कन्विंस कन्विंस करते हैं वोटों के लिए, लेकिन सिद्धू अभी तक शांत बैठे थे और इन्हें पता है कि यदि पंजाब में कुछ भी ऊंच नीच हुआ, यदि कांग्रेस की अच्छी खासी बहुमत या उनके प्रतिनिधि नहीं जीते तो टोटल ठीकरा सिद्धू पर फोड़ा जाना है, सिद्धू उसके लिए जिम्मेदार माने जाए।
लेकिन केजरीवाल के इन दावों का क्या असर देखने को मिलेगा पंजाब चुनाव में?
देखिए, दावों का असर देखने को मिलता है, ऐसा नहीं है। आप कहीं भी बात करें तो उन दावों पहले पब्लिक को नहीं पता है कि आप कहाँ से करेंगे, उसे ये पता है कि केजरीवाल आएंगे तो एक हज़ार रुपये हमें मिलेंगे, हमारा बिजली बिल माफ़ हो जाएगा। जिस तरह से आप Delhi में देख रही हैं, Delhi में दो बार उन्होंने जैसी घोषणाएं की, कॉलोनियों को वैध करने का, फ्री बिजली, फ्री पानी, इन सब घोषणाओं का असर दिखा। केजरीवाल जीते, पूर्ण बहुमत से जीते, दोनों बार उन्होंने अच्छी बहुमत हासिल की, तो इनका असर दिखता है। जनता को इससे मतलब नहीं है कि आप कहाँ से लाएंगे, लेकिन उसके बाद यही केजरीवाल रोना शुरू करते हैं कि हमें केंद्र सरकार काम नहीं करने देती, हमें केंद्र सरकार पैसे नहीं दे रही है। भाई साहब, जो आपका टोटल रेवेन्यू कलेक्शन है उसी के हिसाब से केंद्र सरकार आपको बजट देती है। आपका रेवेन्यू कलेक्शन यदि एक लाख करोड़ है तो केंद्र सरकार आपको एक लाख करोड़ रुपए रिवर्ट करती है, देती है कि साहब आपने मुझे एक लाख करोड़ दिए थे टैक्स के रूप में, अब वो आप ले लीजिए बजट के रूप में। आप इसे जिस मद में उचित समझें, जहां उचित समझें, वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, शिक्षा हो, स्कूल हो, स्वास्थ्य हो या कल्याणकारी योजनाएं हो, जहां खर्च करना है आप अपने हिसाब से खर्च करिए।
लेकिन केजरीवाल इसको अपने विज्ञापन में खर्च करते ज्यादा नजर आते हैं।
देखिए, विज्ञापन तो उनका मूल आधार है। कुछ भी करे केजरीवाल को यदि मच्छर काट दे तो भी वो आकर टीवी पर बोलते हैं, और गलती से यदि सांस लेने में दिक्कत हो जाए, उन्हें खांसी आ जाए तो भी आकर वो
विज्ञापन करते
पोस्टर छपवाते हैं बाजाबता, पूरे Delhi में वो उसके बैनर पोस्टर लगवाते हैं कि नहीं हमने तो ये कर दिया, हमने वो कर दिया। देखिए, वो अलग चीज़ें हैं। विज्ञापन पर खर्च, ये तो हम क्या कहेंगे, आप क्या कहेंगे, सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि सिर्फ आप विज्ञापन कर रहे हैं। पॉल्यूशन पर जिस तरह से केजरीवाल को लताड़ लगाई है सुप्रीम कोर्ट ने, शायद भारत के इतिहास के किसी भी सीएम को इतने गंदे तरीके से बोला गया हो। लेकिन सिद्धू पर जब हम बात करते हैं तो सिद्धू उसी कहानी को दोहरा रहे हैं। दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं।
जी।
जब भी आप बात करती हैं केजरीवाल की तो केजरीवाल सीधे तौर पर कहते हैं कि साहब पंजाब सरकार कुछ नहीं कर रही, सिद्धू साहब तो हमारे पास आना चाहते थे, वो आप में ज्वाइन होना चाह रहे थे, आज वही सिद्धू पहुंच गए दिल्ली, बोले कि भाई साहब हम तो आ गए हैं, तो केजरीवाल भाग गए गोवा। सबसे जो बड़ी चीज है कि आप जो गेम खेल रहे हैं, ये गेम किसके साथ खेल रहे हैं? उस जनता के साथ जिसके टैक्स के पैसे पर आप ऐश करते हैं, आप बड़ी-बड़ी गाड़ियों में चलते हैं, आप तमाम सरकारी सुविधाएं लेते हैं जो जनता के टैक्स के पैसे पर आती हैं, जो जनता के टैक्स के पैसे के खर्च की वजह से चल पाती हैं।
जी, हमारे साथ न्यूज रूम से मेरे सहयोगी युधिष्ठिर भी जुड़ गए हैं। युधिष्ठिर, दो ड्रामेबाजों का कंपटीशन चल रहा है, कौन जीतेगा?
देखिए, ये सब चुनाव से पहले गिरगिट हैं जितने भी हैं, ये सब ड्रामेबाज, नौटंकीबाज और ये तमाम केजरीवाल कंपनी, इन सब का एक हिसाब है। जैसे ही चुनाव आते हैं तो जनता को लुभाने के लिए ऐसे ऐसे वादे करते हैं कि शायद जनता जानती है कि मुझे नहीं लगता कि वो सब कर पाएँ, लेकिन संभव नहीं। अब देखिए, माहौल पंजाब में बन रहा है चुनाव का, गोवा में बन रहा है माहौल, लेकिन अचानक से सिद्धू साहब प्रकट हो गए, पहुंच गए दिल्ली में। और दिल्ली में क्यों पूछे, क्यों पहुंचे और कैसे पहुंचे और कैसे आंकड़ों के साथ पहुंचे, मैं आपको एक एक विस्तार से बताऊंगा। अब जब से ये सरकार बदली है, यानी कि जब से सीएम बदले गए हैं पंजाब के अंदर और सिद्धू को एक बड़ी जिम्मेदारी सौंपी गई है, कैप्टन अमरिंदर ने पार्टी छोड़ी है, तब से एकदम कांग्रेस का नाश हो, होता दिख रहा है। मतलब एक तरीके से कह सकते हैं नाश, बहुत बुरी स्थिति बनती जा रही है। अब उस स्थिति को दोबारा से बनाने के लिए दूसरी बात, वहां पर अगर, अगर देखी जाए स्थिति तो पंजाब के अंदर केजरीवाल की फाइट कहीं ना कहीं सीधे अब कांग्रेस, कांग्रेस से है, बीजेपी की भी है, लेकिन खास ऐसा प्रदर्शन नहीं दिख रहा है बीजेपी का शुरुआती दौर में। हालांकि बाद में क्या होगा वो अलग बात है, लेकिन अभी, अभी की जो हालात हैं वो केजरीवाल पूरा माहौल बना रहे हैं। अभी हाल ही में वो कई ऐसे ऐलान करके आए हैं जिनको लेकर अब सिद्धू ने घेरा है। सिद्धू ने पूछा है कि बाईस हजार गेस्ट टीचर्स हैं जो संविदा पर हैं, आपने उनको रेगुलर क्यों नहीं किया? आप तो बात करते हैं कि भैया वहाँ पर पंजाब में जो है पंद्रह हज़ार रिक्त खाली पड़े हुए हैं पद, उन पर नहीं करवा रहे हैं नौकरी और ये फलाना, मतलब सारी चीज़ें उन्होंने बात कही। उसके बाद उन्होंने कहा कि अभी, अभी कुछ दिनों पहले केजरीवाल पहुंचे थे वहाँ मोहाली, तो वहाँ पे सिर्फ तीन लोग ऊपर बैठे हुए थे पानी की टंकी पर और कह रहे हैं कि आप उतर आओ, ये मतलब पूरी नौटंकी की। अब उसी नौटंकी को दोहराने के लिए पहुंच गए, क्या नाम है, सिद्धू। अब सिद्धू जब पहुंचे हैं तो उन्होंने तमाम तरह की बात कही है। अब हमें तीन चार चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। पहली बात यह है कि सिद्धू जो आंकड़े लेकर पहुंचे हैं उस आंकड़े को हमें ध्यान में रखना होगा। सिद्धू ने कहा है कि जब इन्होंने कहा है कि नौकरी जो पच्चीस लाख नौकरी की बात कही है, बिजली पर खर्च करने की बात कही है और एक करोड़ महिलाएं जो पंजाब के अंदर हैं उनको एक एक हज़ार रुपये देने की बात कही है, तो उस पर खर्च कितना आएगा? सिर्फ महिलाओं को और नौकरी पर खर्च करने का सत्तर हजार करोड़ रुपए आएगा। यानी कि ये पूरा डाटा है जिसमें ये बताया गया है कि कम से कम जो 26 लाख नौकरी है और एक एक करोड़ महिलाओं को अगर एक एक हज़ार रुपए दोगे आप सालाना तो एक लाख दस हजार करोड़ रुपए खर्च होगा। और पंजाब का बजट कितना है? बहत्तर हजार करोड़ रुपए। सोचो मतलब कितना डिफरेंस आ रहा है, बहत्तर हजार करोड़ है और सिर्फ दो चीजों में एक लाख दस हजार करोड़ रुपए खर्च हो रहा है। दूसरी बात, सत्तर हजार करोड़ सैलरी और कर चुकाने पर होगा, ये बात सिद्धू ने कही है। जब इतना आप दो वादे करके स्थिति इतनी बिगड़ रही है बजट की, तो आप इतने बड़े वादे क्यों कर रहे हैं भाई? आप बजट भी देखिए। सिद्धू ने कहा कि आपके स्कूल्स की बात करते हैं, वहां पे 800 प्रिंसिपल ही नहीं है 800 स्कूलों में। उसके अलावा उन्होंने कहा है कि आपने कहा था 8 लाख नौकरियां देंगे, तो उन्होंने डेटा दिया कि 440 लोगों को केवल नौकरियां मिली है। आपने कहा था कि बसें बढ़ा दी जाएंगी, एक बस नहीं बढ़ी। आपने कहा था कि स्कूल बढ़ा दिए जाएंगे, स्कूल नहीं बढ़े। तो वो पूरा डाटा लेकर के घेरने के लिए केजरीवाल को पहुंचे, क्योंकि केजरीवाल पंजाब में माहौल बना रहे हैं, इसीलिए उन्होंने अब काट सीधी केजरीवाल की शुरू कर दी है। kejriwal goa गए हुए हैं, लेकिन पंजाब में ये माहौल और तेज होता जा रहा है। अब
क्या लगता है पंजाब की और गोवा की जनता केजरीवाल के फ्री के चक्कर में आएगी?
देखिए, जनता समझदार है। अब सोचो आप, अगर फ्री का चक्कर होता तो ये यूपी के अंदर क्यों नहीं माहौल बनाते? भाई Delhi, Delhi में जाके इन्होंने माहौल बनाया तो यूपी में क्यों नहीं बनाया इन्होंने? यूपी में क्यों थके हारे से लग रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, शांत पड़े हुए हैं। उत्तराखंड में जाके कह देते हैं कि ये कर देंगे, गोवा में जाकर कर देते हैं, पंजाब में जाकर के। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब जनता, हाँ जनता ये जानती है कि भाई इतना फायदा मिल रहा है फ्री का तो ठीक है उसको ले लो, लेकिन समझदार भी हैं वो। सोशल मीडिया का ज़माना, सबको समझ में आता है कि तिल तो कहते हैं ना, कहावत है कि तिल तो मतलब तेल तो तिलों में से निकलेगा, यानी कि आप कुछ भी कर लो तेल वहीं से निकलना है, आपसे ही पैसा लिया जाएगा, आपका पैसा टैक्स का जो पैसा है उससे सरकार चलेगी। तो ये सब कवायद चल रही है, ये पूरी जो जंग खिंची हुई है, इससे होने वाला कुछ नहीं है। लेकिन इतना ज़रूर है कि ये ड्रामा है, ये ड्रामा भी शुरू हुआ है, इस ड्रामे की कहानी कहाँ तक जाती है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इतना ज़रूर साफ है कि कांग्रेस पार्टी पंजाब में इस वक्त कमज़ोर दिख रही है और पंजाब में aam aadmi party के जो लोक लुभाने वाले वादे हैं वो कहीं ना कहीं एक बूस्टर डोज दे रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद युधिष्ठिर। यानी कि यह दो नेता वोट बैंक की राजनीति के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इस खबर पर हमारी नजर बनी रहेगी। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। कैमरा पर्सन राजकुमार के साथ मैं कांची बंसल, capital TV.